अब जानते हैं धान में लगने वाले पर्ण अंगमारी रोग के विशे में एक अन्य फुफंद जनित रोग जिसे शीट बलाइट या पर्ण अंगमारी कहते हैं पौधों की 30 या 35 दिनों के बाद ही धान की फसल को प्रभावित करने लगती है ये बिमारी खेत में पानी के अधिक भराव के कारण होता है खास्तोर पर ये बिमारी खेत के जलस्तर से 30 सेंटिमीटर उपर से दिखाई देती है इस रोग के लगने से पतियों पर पतली-पतली लंबी भूरी रंग या पौआल के रंग की धार्या बनती है और फिर धीरे-धीरे पतियों के सिरे में सुखाव शुरू होता है इस रोग के अधिक प्रकोप होने के कारण पूरा पौधा सुख कर पुआल जैसा हो सकता है खड़ी फसल में इस बिमारी के नियंत्रण के लिए वेलिडा माइसीन डेर लिटर प्रती हेक्टेर की दर से छुड़काओ किया जाना चाहिए